हलो अच्छो गुड वागनेंग कैसे हो आप सभी वज़ेवे होंगे सु चलो आप आज पाइज वीडियो शुरू करते हैं कल तक हमने देखा वन वेरियेबल को वन वेरियेबल एक्वेशन को कैसे सॉल खरना आज हमारा टॉपीक है तो सॉल टू वेरियेबल एक्वेशन और ह हम इसमें पांच टैक पढ़ने वाले किसने टैक पढ़ने वाले यहां पर हम पांच टैक उसमें से पहला टैक है हमारा सीधे में से पहला टैक कुन से हमारा सीधे में से उसमें दो पॉइंट है नमबर बच्छो उसमें स्टार पॉइंट भी है जो है सब्ट्राइशन करते स हमें नीचे के साइंस बदलना तो चलो हम एकसामपल से इसको समझते हैं चलो हमारे पास दो एक्वेशन से नुबर वन X प्लस Y is equal to 5, equation first, X-Y is equal to 1, equation second, अब बच्छो हमारा टाइप का नाम क्या है सीधे में से, द्यान भी रखना है एकदम सीधे में से, इसका मतलब क्या है, तो यहीं देखो, X के साथ आपको X देखना है, Y के साथ Y, ऐसा तिलशा देखना नहीं है, सीधा है, X के साथ X, Y के साथ Y, अब आप देखो यहाँ पर X के साथ क्या है, 1, यहाँ पर X के साथ 1 है, यहाँ दोनों के दोनों X सीधे में स उसी प्रकार Y को देखते हैं तो इस Y के साथ में वी 1 है। अब यहां पर सीधे में एकस वाला भी सेम है। प्लस और यहाँ y का साइन है माइनस यहने अब उन टाइप में आगे सिबे में से दूसरा अब साइन कैसे है वाय वाय को अगर देखते तो डिफरेंट अगर डिफरेंट साइन है तो हमें क्या करना है एडिशन हम यहाँ पे एकवेशन 1 और एकवेशन 2 की addition करेंगे सो चलो इस तरह से लिखते हम हम यहाँ पर लिखनेंगे देखो from 1 plus 2 आपको किस तरह से लिखना है इसको from 1 plus 2 अब आपको एक के नीचे किसके addition कर रहे है सो एकवेशन 1 को पहला लिखेंगे हम x plus y is equal to 5 कि एकवेशन फर्स एमारा उसके बाद उसी के नीचे दूसरा लिखना है x minus y is equal to 1 यह equation second और हम इन दोनों की क्या करने वाले addition इससे एक बाद हम y को देखतर काम कर रहे यहाँ पर दोनों की sign different है और different sign होने के कार हम यहाँ पर क्या करने वाले है addition करने वाले अब आप यहाँ से आगे बढ़ते हैं हमने एक ही नीचे equations को लिख दिया यहाँ अब हम इनके addition करेंगे addition करते समय यहाँ पर sign देना है और एक यहाँ से horizontal line है यहाँ पर practically addition करेंगे देखो यहाँ पर यहाँ पर कुछ नहीं है नहीं यहाँ पर भी 1 है यहाँ प्लस 1x 1x प्लस 1x कितना बन जाएगा बच्चों 2x अब यहाँ पर plus y और minus y देखो एक ही चीज़ है plus में और minus में तो वो cancel हो गए यहाँ यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर देखिए 2x is equal to 6 याने हम आगे equation in 1 variable जो हम पहले से पढ़ चुके वहाँ परना दिया है आपको जो variable है उसको खिला दो तो यहाँ पर x है x के साथ 2x क्राके है और वो भी कहाँ पर है इसमें है multiplication हो है तो आपको यह 2 उधर लिखे जाना है जो जाहेंगे हमारे division में ठीक है यहाँ पर multiplication उधर division आप तो पटेकर पुलो तो 2 1s are 2 2 2s are 4 2 3s are 6 याने हमारे पास x की value कितनी बन देंगी 3 ठीक है अब हमारे पास एक variable की value मिल गई x की value मिल गई अभी हम तो y की value धुणना है तो उसके लिए क्या करेंगी इस x की value को हम equation 1 या पर equation 2 जो भी आपको easy लगता है उसमें रख देंगा है मैं यहाँ पर equation 1 में रख दो आप इस तरह से लिखेंगे 4 x is equal to 3 in equation first इसका मतलब भी जाना है इसका मतलब क्या है कि equation 1 में जहाँ जहाँ x वहाँ वहाँ कितना आने वाल है हमारा 3 आने वाल तो चुरू देखो कहाँ में हमारा equation 1 यह equation 1 है इसमें x है x के जग़े में कितना लखने वाले है 3 साथ में है आगे plus y is equal to 5 plus y is equal to 5 अब हमको क्या चाहिए सर्फ y यह 3 उदर जाएंगे तो क्या बन जाएंगे minus यह हम already बढ़ चुके so y is equal to 5 minus 3 so y की value बनेंगे यहाँ पर 5 minus 3 यह बन जाएगा 2 so y की value अपने आप यहाँ पर आपके रिखने 2 और last में आपको यहाँ पर एक line रिखने पर हम यहाँ पर लिखेंगे solution of equations क्या लिखेंगे हम यहाँ पर solution of equations solution of equations धान में रखना है यहाँ पर आपको गोलु प्रैकेट बनाना है means round bracket बनाना है क्या बनाना है यहाँ पर आपको round bracket और abuse 確क अनुसा पहले हम यहां पर x की वेलु दिखेंगे 3, कॉमा करेंगे और फिर हम यहां पर पूट करेंगे y की वेलु जो हमारी कितनी आठीपी है 2 यानि हमारा equation का solution बन चुका है 3,2 इसका मतलब इसमें x की वेलु 3 है और y की वेलु 2 है लेगा पुच्छ जान में चलो अभी हम next example देखें जान में रखना है हमारा type पहला ही चलो है सीधे में same चलो यहां पर देखें हमारा पहला equation है 2x minus y is equal to equation first second है 5x plus y is equal to 34 equation second अब यहां पर देखतें फिर से हमारा y सीधे में same है जलो check करो यहां पर 2x है यहां पर 5x है कि आपको नज़न आना same है क्या नहीं अब यहां पर देखो यहां पर कितना number है y के साथ 1 है यहांपे आप कितना है y साथ3 1 मतलब यहां पर y सीधे में same है यहांपर देखो यहां पर x दी gettin PA wigh में तो डिफरेंट देगा हम क्या करने वाले चलो बताओ हाँ अडिशन तो चलो हम एडिशन करेंगी फिर से एक्वेशन 1 और 2 को एड़ कर रहा है तो ऐसे करेंगी यह सिंपल आपको लिखना है फ्रॉब एक्वेशन 1 प्लस एक्वेशन 2 इस तरह से और फिर एक भी नीशे लिख यह होगा है एक्वेशन 2 चलो एडिशन करो एडिशन के लिए साही लिखना है यहाँ पर चलो बादा पटसे पटसे 2 एक्स प्लस 5 चलो कितना होगा 7 एक्स ठीक है माइनस वाइ प्लस वाइ कैंसल यहाँ पर बनेगा इस इक्वल टू 8 और 34 पटसे करिए यह बन जाए ना 42 यह अब सौन करिए चलो आगे सौन करिए एक्स एक्स इस इस इक्वल कर दो क्या पनिदा है 42 पार सेवन और चलो पटसे बुले के हैं एक्स इस इस इक्वल गर्टू शिख को लगा रहे नहीं है एंसन ऐसको दुदिन दिये तिक है चलो हमको एक्स की वैल्यू मेरेगि जु रदितो तो चलो पूर्ट x is equal to 6 in equation first चलो पूर मतला की इसका मतला आप पड़ से equation 1 में जहाँ पर x है वहाँ पर 6 आएगा ठीक है तो चलो यहाँ के देखिए यह 2x है ओ तो 2x सा मतलब क्या 2 plus x 2 minus x 2 into x की 2 divided by x yes क्या होने वाल है यहाँ पर 2 into x तो यह 2 है into x x की value जहाँ चुकी है 6 आगे है minus y is equal to 8 चलो फटा पट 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 स्वाल करो पाहिने multiplication 6 to the 12 minus y is equal to 8 चलो आपको y चाहिए तो minus y रखेंगे आप सिर्फ 12 को उदर लेकिए 12 के सामने देखिए plus है कुछ नहीं दिखता मतलब plus उदर जाएगा तो यह बनेगा minus अब solve करिए minus y is equal to 8 में से 12 गया actually आपके different sign है different sign है तो subtraction subtraction करती सम है बड़े number का साहिए बड़ा number 12 है उसका minus ठीक है अब 12 में से 8 गया यह आएगा 4 लेकिन बच्चो अब है minus y नहीं चाहिए हमको plus y चाहिए इसका size बतलेंगे तो y और इसका size बतलेगा तो 4 यहाँ पर हो गया हमारा equation solve और fast आपर भी लिखेंगे solution of equations क्या लिखेंगे हम यहाँ पर solution of equations is equal to चलो कुन सा bracket गुलू bracket round bracket ठेक है पहले किसकी value x की किती value x की 6 और फिर बात में y की value यह बढ़े 4 तो इस तरस्ट है आपको solve और चलो पटसे next की तरफ चलते है चलो क्या है हमारे पास चलो देखो यहाँ आपकर third problem है 4x plus 3y is equal to 23 equation first 7x plus 3y is equal to 29 equation second चलो पटसे बताओ सीधे में same कौन same है yes y same है कौन same है y 3y 3y हाँ लेकिन यहाँ पर sign plus plus same है की different है same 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 sign है तो क्या करेंगे हम subtraction ठीक है डान में यह भी रखना है आपको चलो पहीली बात तो यह लेकिर यहाँ पर चलो क्या है same sign है तो subtraction so यहाँ पर लिखेंगे हम from one minus two यह दयाम में रखना है चलो उसके बार यह point डान में रखना है कौनसा पहीली बात तो यह के same sign है तो subtraction अब subtraction सब्सक्राइशन करते समय नीचे के साइन बदलना है नीचे के साइन नीचे जितनी भी लोग है उन सब के साइन बदलना चाहिए अब यहां पर दिकता नीचे बनेगा माइनस यहां पर है 3y-3y का सब कुछ मालूम है बड़े नंबर का साइन 29 माइनस में 29 से 23 गए बचेंगे 6 चलो पड़ा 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 गुजा 6, so x के value आगे हमारे पास 2, लाकिन y तो बाकी है, आप y के लिए क्या करेंगे, हाँ, क्या करेंगे हाँ, 4 x is equal to 2, in equation 9, okay, first, तो first, चलो इसका मतलब क्या, equation 1, जहाँ जहाँ x, वहाँ वहाँ 2, चलो, 4 x है, 4 इसका मतलब, 4 into x, x याने 2, प्लस, आगे क्या है, 3y is equal to 23, 0, पड़ा पड़ा, पड़ा पड़, 4, 2s है, 8, प्लस, 3y is equal to 23, जो आगे, y की value ने कालना है, अब y के साब 3 b, यह, 8 b, पहले को, yes, पहले को जाएगा 8, जैने गोगा, 3y is equal to 23 minus 8, जो अलकर ये, 3y is equal to 23 में से 8 गया, 15, पड़ा पड़ा, पड़ा पड़, y is equal to 15, अकॉन, 3, मतलब y की value बनेगे 3, 5 यूजा 15 यहने y की value 5 और final यहां पर आपको लिखना है क्या solution of equations क्या लिखना है यहां पर solution of equations is equal चलो पहले कौन x, x क्या है 2 और बात में y, y है 5 तो मेरे बच्चों यह हमारा है सीधे में same, पहली बाद तो यह, डाल में क्या रखना है सीधे में same उसमें 2 point, different sign है तो addition, same sign है तो subtraction और suppression करते समय नीचे का sign बदलना, star pointed and रखना तेक है और इन example से हम इसको समझ चुके अब आपको यह 4 problem homework है करेंगे ना, पका करके लाना है और हाँ बच्चों जो भी नहीं समझेगा, attention लेनी की ज़रूत नहीं है, मुझे आप personally call कर सकते हैं, मेरा number यह आपके पास नहीं हो, तो कोई हरकत नहीं, मुझे बोलिए, मैं आपको मेरा number भी दे दूंगा, टेक है, और solving करना है, और धन में रखना है, अगर कोई चीज नह ही आती हारनी रहना, दोडो तिन जिन बडर करके देखना है, अबलगर कर दक नहीं होते और कोशिश करने वालों की हार नहीं होते, मेरा बच्चों आज के लिए इतना है, बाके का हम बात में देखेंगे, और please यह का त्राइ करिये, नहीं है तो अर्कत नहीं, भर करिये, ट कि कि अपयों वे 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 जो बाए